धनतेरस के दिन जरूर खरीदें ये तेरह चीज़ें, चुंबक की तरह खींचेगा पैसा। दोस्तों, धनतेरस का दिन साल के सबसे शुभ दिनों में से एक माना जाता है। इसे सुख समृद्धि और वैभव का त्यौहार माना जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धनतेरस का पर्व मनाया जाता है। इस दिन आयुर्वेद के देवता भगवान धन्वंतरी जी का जन्म हुआ था, इसीलिए इसे धन त्रयोदशी या धन्वंतरी जयंती के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, धनतेरस के दिन धन की देवी माँ लक्ष्मी जी के साथ साथ भगवान धन्वंतरी और भगवान कुबेर जी का पूजा भी की जाती है। इस दिन खरीदारी करने का विशेष महत्व होता है। कहा जाता है कि इस दिन खरीदारी करना बेहद ही शुभ फलदायी होता है। दोस्तों, धनतेरस पर नया बर्तन खरीदने की परंपरा प्राचीन काल से चली आ रही है। कहा जाता है कि जब भगवान धन्वंतरी प्रकट हुए थे तो उनके हाथों में अमृत से भरा कलश था। इसी के बाद से ही उनके जन्म दिवस पर नया बर्तन खरीदने का प्रचलन शुरू हो गया। ये भी कहा जाता है कि इस दिन की गई खरीदारी में तेरह गुना की वृद्धि होती है। तो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में यही बताएं यही बताऊंगा कि धनतेरस के दिन आप ऐसी कौन सी तेरह चीज़ें हैं जो आप खरीद सकते हैं, जिसे खरीदने से घर में लाने से आपके घर में माँ लक्ष्मी का स्थायी वास होगा और तेरह गुना वृद्धि होगी और आपके घर में धन संपदा बढ़ती चली जाएगी। दोस्तों, एक बात बता दूं कि अगर आप ये तेरह चीज़ें नहीं खरीद सकते तो आप इन तेरह चीज़ों में से कोई भी एक चीज़, जितनी भी चीज़ आप खरीद सकते हैं, जितना आपके पास सामर्थ्य हो, वह खरीद के आप अवश्य लाएं। इससे आपको लक्ष्मी जी का आशीर्वाद जरूर मिलेगा और आपके घर में धन की बरकत जरूर होगी। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ है गणेश लक्ष्मी जी की मूर्ति। दोस्तों, धनतेरस के दिन आप भगवान श्री गणेश माता लक्ष्मी जी की मूर्ति अवश्य लाएं। धनतेरस के दिन गणेश जी की मूर्ति और माता लक्ष्मी जी की मूर्ति लाने से घर में धन वैभव धन वैभव की कमी नहीं होगी और पूरे साल भर घर में अन्न धन के भंडार भरे रहेंगे। दोस्तों, इस दिन आप शुद्ध मिट्टी के, चांदी के या फिर सोने के या फिर पीतल के श्री गणेश लक्ष्मी खरीद सकते हैं और आप लाकर इसे दिवाली की पूजा करें। इससे घर में खुशहाली आएगी। दूसरी चीज़ है धातु का सामान, जैसे सोना, चांदी, पीतल इत्यादि। दोस्तों, इस दिन सोना चांदी खरीदने से भाग्य उदय होता है। यह धातु के बर्तन बने व गहने खरीदने के लिए इस दिन सर्वश्रेष्ठ माने जाते हैं। इस दिन धातु का सामान लाने से घर में सदैव लक्ष्मी जी का वास रहता है।
तीसरी चीज़ है स्फटिक का श्री यंत्र। दोस्तों, धनतेरस के दिन स्फटिक का श्री यंत्र भी आप घर खरीद कर जरूर लाएं, क्योंकि श्री यंत्र घर में लाने से माँ लक्ष्मी घर की ओर आकर्षित होती हैं। इसलिए धनतेरस के दिन आप स्फटिक श्रीयंत्र घर पर अवश्य लाएं और दिवाली के शाम को पूजा करते समय इसे पूजा स्थल पर रखकर इसकी विधिवत पूजा अर्चना करें। और पूजा के बाद आप इस श्री यंत्र को पीले कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में धन के स्थान पे या फिर गल्ले पर आप जरूर रख दें, धन के रखने के स्थान पे रख दें। वहाँ पर रखते हैं तो इससे घर में सदैव बरकत रहेगी। चौथी चीज़ है शंख। दोस्तों, शंख को सुख शांति व समृद्धि का प्रतीक माना जाता है, इसलिए धनतेरस के दिन शंख को खरीदना बेहद शुभ माना जाता है। धनतेरस के दिन आप शंख जरूर लाएं और दिवाली की पूजा करते समय आप इस शंख को अवश्य बजाएं। इससे घर में लक्ष्मी जी का आगमन होता है। पांचवी चीज़ है कुबेर जी की मूर्ति या फिर तस्वीर। दोस्तों, आप धनतेरस के दिन कुबेर जी की मूर्ति या फिर तस्वीर अवश्य खरीदकर अपने घर लेकर आएं और उसकी पूजा करें। और पूजा करने के बाद आप इसे या तो अपने पूजा स्थल पर ही रहने दें या फिर आप इसे धन स्थान पर, गल्ले के स्थान पर स्थापित कर सकते हैं। इससे धन के देवता कुबेर जी का आशीर्वाद आपको मिलता है, जिससे आपके घर में दिन दूनी रात चौगुनी धन संपदा बढ़ती चली जाती है। छठवीं चीज़ है झाड़ू। दोस्तों, झाड़ू को धन की देवी माँ लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है। दिवाली के त्यौहार पर नई झाड़ू घर पर लाएं, क्योंकि जिस घर में साफ सफाई रहती है उसी घर में माँ लक्ष्मी जी स्थायी वास करती हैं। इसलिए आप झाड़ू अवश्य लाएं और दिवाली के दिन इस नई झाड़ू की पूजा अवश्य करें और झाड़ू में सफ़ेद रंग का धागा अवश्य बांधें। इससे आपके घर में माँ लक्ष्मी जी का आगमन होगा। सातवीं चीज़ है नमक। दोस्तों, धनतेरस के दिन आप घर में नमक का नया पैकेट खरीदकर अवश्य लाएं और इसे दिवाली के दिन इस्तेमाल भी करें। नमक का पैकेट धनतेरस दिवाली पर लाने से घर में धन की कमी नहीं रहती और घर में सुख शांति बनी रहती है। आठवीं चीज़ है साबुत धनिया। दोस्तों, धनिया को धन का प्रतीक माना जाता है, इसलिए धनतेरस के दिन साबुत धनिया घर लाएं और दिवाली के दिन इसकी पूजा करें। पूजा करने के बाद इसे घर के गमले में डाल दें, इससे घर में धन का आगमन होगा। नौवीं चीज़ है गोमती चक्र। गोमती चक्र धनतेरस के दिन आप गोमती चक्र भी अवश्य खरीदें। आप गोमती चक्र पाँच सात ग्यारह इक्कीस की संख्या में खरीद सकते हैं, ये शुभ होता है। दोस्तों, गोमती चक्र चक्र भगवान श्री विष्णु जी का प्रतीक माना जाता है, इसीलिए धनतेरस के दिन गोमती चक्र जरूर लाएं और दिवाली के दिन पूजा के समय इसे रखकर इसकी पूजा करें और पूजा करने के बाद इसे तिजोरी में रख दें। दसवीं चीज़ है कौड़ी।
माँ लक्ष्मी को कौड़ी बहुत प्रिय है, इसलिए आपको धनतेरस के दिन, दिवाली के दिन आपको ज़रूर कौड़ी लेकर आना है और माता को आप अर्पित कर दें। बाद में से चाहे तो पूजा स्थान पर ही रहने दें या धन के स्थान पर रख दें। धन बढ़ता चला जाएगा, धन में बरकत होगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। एक ग्यारहवीं चीज़ है माँ लक्ष्मी के चरण पादुका। माँ लक्ष्मी के चरण पादुका अगर अपने घर पर लाते हैं तो कभी भी धन की कमी नहीं होगी, धन बढ़ता चला जाएगा। माँ लक्ष्मी जी आपके घर की ओर आकर्षित रहेंगी, धन वैभव में वृद्धि होगी, धन की कमी महसूस नहीं होगी। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि अब अगली यानी जो बारहवीं चीज़ है वो है कछुआ। अगर आप पीतल, सोने, चांदी के आप कछुआ लेकर आते हैं, आप यानी कि धातु का लेकर आएँ, चाहे आप पीतल का लेकर आएँ, सोने चांदी का लेकर आएँ, कछुआ लेकर आएँ और उसे ले आकर अपने पूजा स्थान पर एक प्लेट में जल भरकर उसे रख दें तो आपके घर में धन बढ़ता चला जाएगा। माँ लक्ष्मी स्थायी रूप से वास करेंगी। घर में तेजी से तेरह गुना धन में वृद्धि होगी और लाभ जरूर होगा। अगर आप नहीं ले आ सकते तो इस दिन आप एक अंगूठी जरूर कछुए की बनाकर अपने आप यानी कि अनामिका उंगली में जरूर पहन लें, इससे आपके घर में धन में वृद्धि होगी, लाभ जरूर मिलेगा। दोस्तों, अगली चीज़ है यानी कि बारहवीं चीज़ जो बता दें वो सात दौड़ते हुए घोड़े जरूर तस्वीर लेकर आएँ और आप अपने यानी कि हाल पे, जहां मुख्य हाल है, जहां बैठने का स्थान है, वहां पर जरूर इसे लगा दें तो घर में सुख समृद्धि का वास होगा, धन की कमी कभी नहीं होगी। इससे आपके घर में सुख समृद्धि का वास होता चला जाएगा। अब दोस्तों, तेरहवीं जो चीज़ है वो ज़रूर आपको लेकर आनी है धनतेरस के दिन, वो है कमल गट्टे का माला या फिर बीज। इसे लाकर माँ लक्ष्मी जी को अर्पित कर दें। कमल गट्टे का बीज या माला माँ को बहुत प्रिय है। आपको धनतेरस के दिन जरूर इसे घर लेकर आना है और लेकर के आके माँ को अर्पित कर दें। माला लेकर आए हैं तो उनके गले में आप अर्पित कर दें और अगर आप बीज लेकर आए हैं कमल गट्टे का तो उनके चरणों के पास अर्पित कर दें। इससे तेरह गुना धन में वृद्धि होगी। माँ लक्ष्मी दौड़ी दौड़ी चली आएंगी, घर से गरीबी कोसों दूर हो जाएगी। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में और आपके धन में तेरह गुना वृद्धि हो तो धनतेरस के दिन आप ये तेरह चीज़ें या फिर इनमें से कोई भी आप अपने सामर्थ्य के अनुसार ला सकते हैं। माँ लक्ष्मी को अपनी ओर और अपने घर में आप स्थायी रूप से वास करा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप सच्चे भक्त हैं माता लक्ष्मी जी से और माँ से प्यार करते हैं तो इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के बीच आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करिएगा।